ओम गं गणपतये नमः। जय माता दी, राधे राधे। आप सभी दर्शकों को Diwali की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए सुनते हैं आज Diwali के दिन माता लक्ष्मी और गणेश की यह कहानी। जिस तरह त्योहार को मनाने के पीछे एक कहानी है, उसी तरह पूजा विधियों के पीछे भी कारण छुपे हुए हैं। जैसे Diwali की रात लक्ष्मी गणेश की पूजा एक साथ क्यों की जाती है, इस पूजा विधि से कई पौराणिक कथाएं जुड़ी हुई हैं। एक पौराणिक कहानी के अनुसार देवी लक्ष्मी ने भगवान गणेश को पुत्र मानकर गोद लिया था, इसलिए शुभ कार्यों या किसी व्यवसाय को शुरू करने से पहले देवी लक्ष्मी से पहले श्री गणेश का नाम लिया जाता है। इसके अलावा लक्ष्मी गणेश की एक साथ पूजा करने से एक और प्रचलित कहानी जुड़ी है। जाने क्या है पूरी कहानी। देवी लक्ष्मी के वरदान से बदला भाग्य। एक बार एक बैरागी साधु को राज सुख भोगने की इच्छा जागृत हुई। इसके लिए उसने माँ लक्ष्मी की आराधना शुरू की। कड़ी तपस्या और आराधना से लक्ष्मी जी प्रसन्न हुई और उसे दर्शन देकर वरदान दिया कि उसे उच्च पद और सम्मान प्राप्त होगा। इसके बाद वह साधु राज दरबार में पहुंचा। वरदान मिलने से उसे अभिमान हो गया था। उसने भरे दरबार में राजा को धक्का मारा, जिससे राजा का मुकुट नीचे गिर गया। लेकिन इसी बीच राजा के गिरे हुए मुकुट से एक काला नाग निकलकर बाहर आया। सभी चौंक गए और साधु को चमत्कारी समझकर उसकी जय जयकार करने लगे। राजा ने प्रसन्न होकर साधु को अपना मंत्री बना दिया। उस साधु को रहने के लिए अलग से महल भी दे दिया गया। राजा को एक दिन वह साधु भरे दरबार में हाथ खींचकर बाहर ले गया। यह देख दरबारी जन पीछे भागे। सभी के बाहर जाते ही भूकंप आया और भवन खंडहर हो गया। लोगों को लगा कि साधु ने सबकी जान बचाई। इसके बाद साधु का मान सम्मान और भी ज्यादा बढ़ गया। अब इस बैरागी साधु में अहंकार और भी ज्यादा बढ़ गया।
राजा के महल में एक गणेश जी की प्रतिमा थी। एक दिन साधु ने यह कहकर वह प्रतिमा हटवा दी कि यह देखने में बिल्कुल अच्छी नहीं है। कहा जाता है कि साधु के इस कार्य से गणेश जी रुष्ट हो गए। उसी दिन से उस मंत्री के बीच साधु की बुद्धि भ्रष्ट होना शुरू हो गई और वह ऐसे काम करने लगा जो लोगों की नजरों में काफी बुरे थे। इसे देखते हुए राजा ने उस साधु से नाराज होकर उसे कारागार में डाल दिया। साधु जेल में एक बार फिर से लक्ष्मी जी की आराधना करने लगा। लक्ष्मी जी ने दर्शन देकर उससे कहा कि तुमने भगवान गणेश का अपमान किया है, इसके लिए गणेश जी की आराधना करके उन्हें प्रसन्न करो। साधु गणेश जी की आराधना करने लगा। उसकी इस आराधना से गणेश जी का क्रोध शांत हो गया। इस घटना के बाद से माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा एक साथ होने लगी। गणेश भगवान को बुद्धि और सिद्धि का प्रतीक माना जाता है, इसलिए कहा जाता है कि माँ लक्ष्मी के घर आने के बाद अगर बुद्धि का उपयोग नहीं किया जाए तो लक्ष्मी जी को रोक पाना मुश्किल हो जाता है। इसलिए दिवाली की शाम को माँ लक्ष्मी के साथ-साथ गणेश जी की प्रतिमा रखकर दोनों की साथ में पूजा करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।